हेलो दोस्तों, मैं हूं गुणजीत और आप सभी लोगों का मेरे चैनल पे स्वागत है। तो दोस्तों, मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में सिखाने वाला हूं पिंटरेस्ट अकाउंट को आप Permanently डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, आप आ, मोबाइल से भी कर सकते हैं और कंप्यूटर से भी कर सकते हैं, दोनों प्रोसेस एक ही है, ठीक है। डेस्कटॉप साइट पे भी मतलब कंप्यूटर पे भी आप एक ही प्रोसेस से कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना जो मोबाइल पे ऐप है उसको ओपन कर लेता हूँ और अगर आपने लॉगिन नहीं करके रखा है तो लॉगिन कर लीजिए उस अकाउंट से, ठीक है। उसके बाद प्रोफाइल सेक्शन पे चले जाइए। यहाँ पर देखिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और मैं प्रोफाइल सेक्शन पे आ गया। और इसके बाद डिलीट करने के लिए आपको जो है यहाँ पर देखिए ऊपर सेटिंग आइकन है, ठीक है, गोल सा, उस पर आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको जो है अकाउंट सेटिंग जो लिखा है ऊपर, अकाउंट सेटिंग, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। अकाउंट सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको जो है नीचे चले आना है स्क्रॉल करके। यहाँ देखिए close account, delete your account and account data, मतलब सब कुछ डिलीट हो जाएगा, ठीक है, Permanently डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे आप क्लिक करना है आपको, ठीक है, क्लोज अकाउंट पे। उसके बाद यहाँ पे लिखा है are you sure closing your account means you won't be able to get your pin और board back, all your Pinterest account data will be deleted, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप डिलीट कर देते हैं अकाउंट को, ठीक है, तो ये Permanently डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे फिर से लिखा है if you are ready to live forever we will send you an email with the final step to this email, मतलब इस ईमेल पे आपको एक मेल जाएगा, ठीक है, अगर आप Permanently क्लोज करना चाहते हैं तो। तो यहाँ पे नीचे एक लाल सा बटन दिया है क्लोज अकाउंट लिख के, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ क्लोज अकाउंट पे। तो जब मैंने क्लिक किया उसके बाद मेरे ईमेल, मतलब इस अकाउंट से लिंक किया हुआ जो ईमेल था तो उस पर मैसेज चला गया है। अगर आपको Permanently डिलीट करना है तो उस ईमेल को ओपन कीजिए, ठीक है। अगर जीमेल है जीमेल को ओपन कर लीजिए, ठीक है। तो उस, उसके बाद मैं अपना जो ईमेल है उसको मेरे ब्राउज़र पे मैं ओपन करके ही रखा था, तो उसको रिफ्रेश कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए पिंटरेस्ट से जो है एक ईमेल आ गया है ऑलरेडी, नया ईमेल, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है last secure check to close your account, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इस ईमेल को ओपन कर लिया। तो यहाँ पे लिखा है we are sorry to see you go, मतलब ये सब कुछ डिटेल्स लिखा है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है नीचे जो है, जो मेन लाइन है सीखने वाली, वहाँ पे लिखा है we close your account and delete your Pinterest account data after 14 days, if you change your mind before 14 days are आप log in with your email and password and we will send you a link to reactive your account. मतलब आप अगर इन चौदह दिनों के अंदर, मतलब आप अगर अभी यस क्लोज your account इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपका अकाउंट जो है डिलीट हो जाएगा। और अगर आपका माइंड चौदह दिन, मतलब ये चौदह दिन लगेगा डिलीट होने में, तो अगर आपका माइंड इन चौदह दिन के अंदर आपका माइंड चेंज हो जाए तो आप अगर इस अकाउंट को आपका जो मेल है और आपका जो पासवर्ड आपका पिंटरेस्ट अकाउंट का था उससे अगर आप लॉगिन करेंगे चौदह दिन के अंदर तो आपका अकाउंट जो है फिर से रीएक्टिव हो जाएगा, ठीक है, चालू हो जाएगा, फिर से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आ, मैं यहाँ पे देखिए यस क्लोज अकाउंट पे मैं क्लोज क्लिक कर देता हूँ। आप भी अगर करना चाहते तो कर दीजिए। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ यस क्लोज अकाउंट। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा लोड हो रहा है और थोड़ा टाइम लग रहा है इसमें। तो ये देखिए ये जो है अकाउंट क्लोज हो जाएगा, थोड़ा टाइम लग रहा है। तो यहाँ पे देखिए ये जो है अकाउंट, देखिए यहाँ पर लिखा रहा है कि you can't find your idea try searching your just like it. तो यहाँ पे मेरा अकाउंट जो है अभी बंद हो गया है। तो देख लेते हैं ऐप पे जाके, तो यहाँ पे देखिए ये भी बंद हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप अगर यहाँ पे मैं मेरा पिंटरेस्ट अकाउंट पे जाके मैं अगर इसको जो है लॉगिन करूँगा, ठीक है, तो यहाँ पे मैं लॉगिन करूँगा तो फिर से वो अकाउंट जो है वो रिएक्टिव मतलब चालू हो जाएगा फिर से। तो दोस्तों यही था वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भी कुछ कहना है तो नीचे comment सेक्शन में comment ज़रूर लिखें। Thank you for watching.